हेलो फ्रेंड्स, मेरे नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात कर रही हूँ ashwagandha के फायदे और नुकसान। ashwagandha में कई शक्तिशाली तत्व पाए जाते हैं जो न सिर्फ शारीरिक रूप से स्वस्थ बनाते हैं बल्कि हमारे मानसिक स्वास्थ्य को भी बनाए रखते हैं। ashwagandha से मिलने वाले प्रमुख फायदों के बारे में बात करें तो इससे होते हैं ये फायदे। एक, ashwagandha कैंसर की रोकथाम में भी मदद करता है। कई स्टडीज में यह दावा किया जा चुका है कि ashwagandha कैंसर सेल्स की ग्रोथ और प्रोडक्शन पर लगाम लगाता है। दो, जिन महिलाओं में सफेद पानी जाने की समस्या होती है उसमें भी ashwagandha को कारगर माना गया है। इसके अलावा यह महिलाओं और पुरुषों दोनों में फर्टिलिटी को बढ़ावा देने में मदद करता है। साथ ही यह स्पर्म क्वालिटी को सुधारने में भी मदद करता है। तीन, ashwagandha को हाइपरटेंशन में भी लाभकारी माना गया है। इसके लिए ashwagandha का नियमित सेवन करना चाहिए। लेकिन जिन लोगों का ब्लड प्रेशर कम रहता है उन्हें ashwagandha का सेवन नहीं करना चाहिए। चार, जिन्हें गहरी नींद नहीं आती उन्हें ashwagandha का खीर पाक खाना चाहिए। ashwagandha स्वाभाविक नींद लाने की दवा की तरह काम करता है। इसके अलावा पेट से जुड़ी परेशानियों को भी दूर करने में मदद करता है। इसके लिए ashwagandha, मिश्री और थोड़ी सौंठ को बराबर अनुपात में मिलाकर गर्म पानी के साथ लें। पांच, अगर पुरुषों में यौन क्षमता की कमी है और वे यौन सुख नहीं ले पाते तो फिर ashwagandha का सेवन करें। यह न सिर्फ यौन क्षमताओं को बढ़ाने में मदद करता है बल्कि सीमन की क्वालिटी भी सुधारता है। दोस्तों, अभी तक जिस किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वह फटाफट पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और शेयर करें, जिससे और नई-नई जानकारी मेरे चैनल आपको मिलती रहे। और दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।